हालो गाइस कैसे हैं आप मैं हूँ हनी शेफ्स कंसल्टेंसी से आपका गोस्ट एक शेफ और एक कंसल्टेंट तो आज की जो रेसिपी है वो है एक ब्रेकफास्ट और इतना इजी ब्रेकफास्ट है के पहली बात तो उसके इंग्रेजिएंट्स अब आपके घर पे होंगे इसरा यह है कि वो जो रेसिपी है वो सब को घर में पसंदाने वाली है चाहे वो बड़े लोग है चाहे वो बच्चे हैं तो यह रेसिपी को पूरा देखे घर में ट्राइ किजिए और उसके बाद मुझे बताईए कि यह रेसिपी आपको कैसी लगी तो चलिए शुरू करत है तो चलिए इस प्रिकफस को बनाने के लिए जो इंग्रीजेंट्स लगेंगे मां आपको वो बता देता हो तो यहां वे हमने लिया है चॉप ओंनिया जोगे ए मेडियम साइज है उसको मैंने चौप कर लिया है उसके बारTMस कर लिया में तो मैने लिया जोप को रिय ऐस Lui लिए अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो ग्रीन चिली आप इसमें से हटा भी सकते हैं यानि कि ग्रीन चिली ना डालें उसके बाद हम जो यूज करने वाले हैं ब्रेट को मैंने डाइसे में काट लिया है स्कौर चोटे और इनकी साइड कटिंग कर लिया है यानि की टरमिक पाउडर यहां यूज करेंगे और अलमोस्ट आदी टीश्पून फिर आपका रेड चिली पाउड़र रहेगा ये भी आदी टीश्पून यूज करेंगे उसके बाद राइ जो है मस्टड़ सीट ये तडगे के लिए यूज करेंगे और सॉल्ट टेस्टिस में रहेगा तो अब हम इसको बनाना शिरू करते हैं तो यहां पर हमने लिया एक पैन में 2 टेबल स्पून रिफाइन डॉयल तो इसको पहले गरम हो देते हैं तो यहां पर हमारा तेल जो वह वह गरम हो चुका है सबसे पहले इसमें हम डालेंगे राई यानि कि मस्टर्ड अब हम इसमें डालेंगे चॉप ओनियन यहां भी हम अनियन को ज्यादा पकाएंगे नहीं हमें सिरफ ओनियन को गलाना है कि वह गल जाए अच्छी तरह इसमें कलर जो है वह नहीं आना चाहिए जिससे हम ट्रांसल्यूशन भी बोलते हैं तो शलिए ओनियन जो है अल्मूस् चिली और इसको अच्छी तरह आप मिक्स कर लीजिए अब जो टमाटर उसको भी हमने ज्यादा पकाना नहीं है इसको हम आदा कच्छा आदा पका रखेंगे यह बिल्कुल भी गलने नहीं चाहिए इनके चंट्स जो है वैसे के वैसे ही रहने चाहिए तो इसका फुड़ा स प्रोसेस जो है फसका करने के लिए हम इसमें पले ही थोड़ा सा साल डाल देंगे तो आप के तो यह बीर माटर जल्दी ओग ज़ल झाहिए तो यहाँ पे मैं अभी दाल रहाँ हों थोड़ा सा साल यहाँ पी टमैटों पप्षूके है इसमें आब बाक ही के मसालीacas विख अब जो आपके मसाले हैं वो अच्छी तरह मिक्स हो चुके अब हम इसमें डाल लेंगे सबसे पहले अंडा यानि की एक्स जो कि हमने दो विस्क करके रखे थे तो आप ध्यान रखिए कि जब भी आप एक डालें लगें इसमें तो फ्लेम को स्लो रखें ताकि जो आपका जियान देनी वाली बात यह है कि आपको जो ब्रेड हमने पीसिज में काटी हुई है उसको कब डालना है उसका एक पर एक टाइमिंग होता है मैं आपको बताऊंगा आपके जो ब्रेड है उसके भी एक की कोटिंग आ जाए तो यह देखिए इतना गीला यह हो गया है अब आप इसमें जो है आपकी ब्रेड जो है वो डालेंगे और इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे तो देखिए यह थोड़ा पकाने के बाद अब एक भी हलका सा ड्राइ हो चुका है और जो हमें डिजाइड कंसिस्टेंसी चाहिए थी इसकी कि ब्रेड ज़दा हाड भी ना हो और पोटिंग भी अच्छी सी आजए इसके उपर वो इसके आ चुकी है अब हम इसमें डाल दे देन उसको आप दुबारा मिक्स कर लीजिए तो यह जो आपका ब्रेकफास्ट है यह बिल्कुल रेडी हो चुका है तो यह एक बिल्कुल सिम्पल रेसिपी है इजी रेसिपी है जटपड ब्रेकफास्ट है जो कि मैंने थोड़ा सा ट्विस्स देके बनाए ऐसे तो हम जोड़े तेज की प्रेडिंग का तो कैसी लगी रेसिपी आपको है ना मज़ेदार तो यह नए जहां किजेए घर पे और उसके बाद मुझे वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताना के सबको कैसी लगी यह इसीपी बनती बहुत जटपट है बहुत ही जल्दी बन जाए क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, तो मुझे और मोटीवेशन मिलेगा, मैं और नई नई चीज़े आपके लिए लेकर आ सकूंगा. So till then, stay safe, stay healthy and good bye.